दोस्तों Buy Now Pay Later को लेकर लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं और मुझे बहुत सारे कमेंट्स देखने को मिल रहे थे, जिसमें जो हाल में ही जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मतलब कि आरबीआई के द्वारा जो नया गाइडलाइन आया है अपने देश में, जितने भी कंपनीज या फिर आ, जो भी एनबीएफसी कंपनीज हैं जो Buy Now Pay Later की सर्विस है वो प्रोवाइड करती है, जिसमें होता यह है कि कस्टमर को उनके सिविल स्कोर के ऊपर जो है एक फिक्स एक लिमिट दी जाती है कि आप उस लिमिट तक जो है आप स्पेंड करें और बाद में जो है आप उसको at the end of the month आप फुल पेमेंट करें या फिर आप उसको ईएमआई के रूप में जो है आप अपना रीपेमेंट कर सकते थे। कुल मिला जुला के दोस्तों एक तरीके से ये क्रेडिट कार्ड जैसी फैसिलिटी थी जिसमें जो है आपसे कोई सैलरी स्लिप या फिर कुछ आईटीआर की मांग नहीं की जाती थी, क्योंकि अगर देखा जाए तो नॉर्मल जो एक क्रेडिट कार्ड होता है उसको बनवाने में काफ़ी लफड़ा होता है। आ, बहुत तरह के ऐसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होते हैं जो आपको फुलफिल करना होता है, लाइक कि आपको अपना आ, आ, पेमेंट स्लिप दिखानी होती है, सैलरी स्लिप दिखानी होती है, बैंक स्टेटमेंट मांगे जाते हैं। अगर आप कुछ बिजनेस या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको आईटीआर वगैरह देना पड़ता है, जो कि काफ़ी टफ है। ऐसे में जो मेन बैंक जो कि क्रेडिट कार्ड जो है वो प्रोवाइड करते थे उनको काफ़ी नुकसान हो रहा था, क्योंकि अब जो लोग जो है शिफ्ट करते जा रहे थे Buy Now Pay Later पे। और अपने इंडिया में बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं या फिर एनबीएफसी कंपनीज हैं जो किसी बैंक के साथ टाई अप होकर ऐसी फैसिलिटी दे रहे थे Buy Now Pay Later का। और अब यहाँ तक तो ये कि जितने भी ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं, लाइक अगर आप देखेंगे तो फ्लिपकार्ट ने भी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के साथ मिलकर जो है Buy Now Pay Later की सर्विस जो है वो प्रोवाइड कर रही है। और मैं खुद उसको यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी सिंपल और काफ़ी कन्वीनियंट होता है। अगर आपको इंस्टेंटली कोई प्रोडक्ट पसंद आया है, अगर आपके अकाउंट में उतने पैसे नहीं हैं, ठीक है, तो काफ़ी अच्छा ज़रिया होता है कि आप पहले ले लें और बाद में उसको एक ईएमआई के फॉर्म में आप उसको रीपेमेंट कर सकते हैं। आ, उसके साथ साथ बहुत सारे और भी ऐसे कंपनीज हैं, लाइक uni card हो गया, lazypay हो गया, स्लाइस हो गया, ऐसे तमाम लगभग जो है 50-60 से ज़्यादा अपने देश में ऐसे buy now pay later company चल रही थी। और दोस्तों दोस्तों इसका असर ये हुआ कि जितनी भी जो मेन बैंक्स हैं जो कि क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करते हैं, like H D F C bank, Axis bank, I C I C I bank, S B I cards, इन लोगों का जो रेगुलर जो एक इनकम था, जो मुनाफा था, जो कि एक बहुत बड़ा मुनाफा आता है क्रेडिट कार्ड सेगमेंट में, पेनाल्टी चार्जेस करते हैं, इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, एनुअल फ़ी वसूलते हैं, ठीक है। तो लोग क्या है कि जब उनको अच्छी फैसिलिटी मिल रही थी Buy Now Pay Later पे, जहाँ पे कोई भी उनको जो है प्रोसेसिंग चार्ज नहीं देना होता है, किसी प्रकार का यहाँ पे उनको एनुअल चार्ज नहीं देना होता है, किसी प्रकार का कोई इंटरेस्ट नहीं देना होता है, ठीक है, और काफ़ी इजी जो है तरीका है, कोई बिल्कुल नॉर्मल सा डॉक्यूमेंटेशन होता है, सारा प्रोसेस ऑनलाइन है। तो लोग जो है क्रेडिट कार्ड को छोड़कर बाय now पे लेटर पे शिफ्ट कर रहे थे। यहाँ तक कि जिनके पास ऑलरेडी क्रेडिट कार्ड है किसी बैंक का, उन्होंने भी जो है उसको यूज़ करना छोड़ दिया और वो फुल्ली शिफ्ट हो गए बाय now पे लेटर पे। और कितने लोगों ने तो अपने जो है क्रेडिट कार्ड को बंद भी करवा दिया। तो इस तरीके से जो है एक तरीके से उनका जो एक ऑर्गेनाइजेशन, एक समूह ने कंप्लेन किया आरबीआई को और उन्हें ये कन्विंस किया कि अपने देश के जो फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए कहीं से भी सुटेबल नहीं है। हाँ, इसमें ग्राहकों का तो फ़ायदा हो रहा है, लेकिन अब गवर्नमेंट को भी तो फ़ायदा चाहिए ना। अब बैंक्स जो हैं, जो क्रेडिट कार्ड पे जो आपसे इंटरेस्ट वसूलती है, जो भी आपके जो चार्जेस वसूलती है, वो कहीं ना कहीं एक हिस्सा गवर्नमेंट के पास भी जाता है एज ए टैक्स। लेकिन ये जो बाय now पे लेटर जो भी कंपनियां थी, ये सभी आपसे यूजर से तो कुछ ज़्यादा चार्ज नहीं कर रही हैं। वो जो फैसिलिटी क्रेडिट लाइन लोगों को देती है वही वसूलती है। तो एक तरीके से एक अच्छा अपने देश में जो जितने भी फिनटेक कंपनीज है काफ़ी अच्छा कर रही थी, लेकिन सडनली जैसे ही ये नया गाइडलाइन आया है उसके बाद जो है लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि एक्चुअल में अब भविष्य क्या है, स्पेशली ये जो भी buy now pay later companies हैं इनका भविष्य क्या है। सो गाइस देखिए, यहाँ पे आप सीधे शब्दों में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है बैंकर ऑफ द बैंक है, उसका जिस तरीके से कोर्ट का जो सबसे टॉप कोर्ट होता है सुप्रीम कोर्ट, उसी तरीके से जो है एक आरबीआई का अपना एक रसूख है। और कोई भी बैंक हो, कोई भी फाइनेंशियल कंपनी हो, उसको हर हाल में जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो भी गाइडलाइन होता है उसको फॉलो करना होता है, उसके रूल्स को, टर्म्स और कंडीशंस को अपनाने होते हैं। हाँ, कुछ जरिया हो सकता है उसको बाईपास करने का या फिर किसी अल्टरनेट वे में जो है अपने उस पूरे सिस्टम को चेंज करने का। अब सीधे से डायरेक्टली तो कोई कंपनी बंद होने से रही, ठीक है, इतना बड़ा यूज़र बेस है, इतने सारे सब्सक्रिप्शन हैं। बात करें लेजी पे का तो दो करोड़ से ज़्यादा उनके ग्राहक हैं, फ्लिपकार्ट का तो लगभग मेरे ख्याल से चालीस पचास करोड़ से अधिक का जो है उनके ग्राहक होंगे। तो ये अचानक से बंद होने वाला नहीं है, लेकिन हाँ, जो नियम बनाए गए हैं उसके अकॉर्डिंग जो है अब इनको थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। लाइक ये हो सकता है कि वो अब किसी एक मेन बैंक से जो है टाई अप करके एज अ क्रेडिट कार्ड के फॉर्म में वो अब ये सर्विसेज देने लगे। अभी क्या है कि क्रेडिट लाइन प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है, तो क्रेडिट लाइन का अपना एक कुछ लिमिटेशंस होते हैं, तो उसको बाईपास करने के लिए ये हो सकता है कि जितनी भी कंपनी हैं, जैसे लेजी पे हो गई, इसका पार्टनरशिपिंग है अभी एस बैंक के साथ, ठीक है, आ, आ, जो फ्लिपकार्ट है उसका पार्टनरशिपिंग है आईडीएफसी बैंक के साथ, आ, स्लाइस हो गया, यूनी पे हो गया, तो ये सभी जो प्राइमरी बैंक्स है उनके साथ मिलकर अब इस क्रेडिट लाइन को हटाकर अब क्रेडिट कार्ड के सेगमेंट में जो है लोगों को फैसिलिटी दे सकती है। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि वो जो गाइडलाइन है आरबीआई का उसको भी बाईपास कर सकते हैं और उसको फॉलो भी कर सकते हैं, और लोगों को एक ईजी तरीके से जो भी ग्राहक हैं, जो भी ग्राहक उनसे जुड़े हैं वो इसीलिए जुड़े हैं कि यार वो क्रेडिट कार्ड का जो एलिजिबिलिटी होता है वो कहीं ना कहीं उसको फुलफिल नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में अगर ये मिनिमम डॉक्यूमेंटेशंस के साथ एक ऑनलाइन प्रोसेस के साथ अगर लोगों के सामने अगर क्रेडिट कार्ड के फॉर्म में अगर आए, जिसमें उनसे सैलरी स्लिप ना मांगी जाए, उनसे आईटीआर ना मांगी जाए, तो ये काफ़ी कन्वीनियंट होगा और लोग भी जो है इसको काफ़ी सही तरीके से इसको अपनाएंगे और एक तरीके से जो क्रेडिट कार्ड का जो क्रेज़ है वो कायम भी रहेगा। तो सीधे शब्दों में मैं कहूँ तो ये कहीं से भी जो buy now pay later जो है सर्विसेज हैं ये कभी बंद नहीं होंगी। हाँ, इनका जो मोड ऑफ ऑपरेशन है ये चेंज हो सकता है, इनके तरीके चेंज हो सकते हैं, कुछ चार्जेस इंक्लूड किए जा सकते हैं, कुछ जीएसटी वगैरह जो है इस पर लगाया जा सकता है। लेकिन हाँ, अगर आप एक ग्राहक हैं इनमें से किसी भी कंपनियों के, तो as a as a customer आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। इन कंपनियों ने मिलियंस और बिलियंस जो है पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं, तो कहीं से भी ये तो बंद होने से रहें। ये इनकी और कोशिश रहेगी कि इनका जो अभी मौजूदा जो आ, इनका जो यूज़र बेस है, इनका जो सब्सक्राइबर है, उनके साथ रहे और वो उसको और कंटिन्यू कर सकें और अपने बिजनेस को और ज़्यादा इंप्लीमेंट कर सकें। सो गाइज, आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और आप में से कोई भी कोई सा buy now pay later service इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताएं कि आपका फेवरेट जो buy now pay later service है वो कौन सा है। मैं अपना पर्सनल बताऊं तो मुझे मनी व्यू का जो एडवांटेज कार्ड है वो मुझे बहुत पसंद है और मैं अपने H D F C bank का क्रेडिट कार्ड को छोड़कर लास्ट के दो महीने से मैं वही इस्तेमाल कर रहा हूँ। So guys, I hope you like this video. So अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।